क्या आप जानते दोस्तो की जिमीकंद की सबजी कुवरधन पुझग की जिंखासकर बनाई जाती है क्योंगि एक लिए मानने न Grad बनाई जाती है जो की काफी केस्टी होती है और किस तरीके से बनाई जाती है उसके रेसेपी में आगे वीडियो में आप लोगों शेखेंगे जारे बहुत ही मदिदार रेसिपी जो आप सभी को बहुत अलग पसंद आईगा और अगर जो है अलग क्वालिटी होता है कोई ज्यादा देर में उबलता है कोई कम देर में तो आप चेक कर लिजे दो या तीन सीटी लगाने के बाद अगर आपका जिमी कांद को आप पक गया के बाद इसे हम ऐसे बड़े बड़े पीसेस में काट लेते हैं क्योंकि जीमी कंद का सब्जीज जो है थोड़ा से बड़े बड़े पीसेस में अच्छा लगता है एकदम चोटा पीज ना करें और इसे हम अच्छे से काटने के बाद इसे हम थोड़ी देर धूप में सुख या फिर आपको जैसे कल बनाना है तो आप आज इसे सब चीज करके इसे सुखा दीजे और उसके दूसरे दिन इसे बनाईए और नहीं उसी दिन बनाना है तो कम से कम दो घंटी की धूप तो आप इसे दिखाईए ही जिससे कि जो इसका स्वाध है बहुत जादा अच्छा आत जाल देती हूं सरसो का तेल सरसो का तेल जब अच्छे से गरम हो जाएगा तो हम इसमें जिमिकंद को अच्छे से फ्राई करके निकालेंगे सरसो का तेल यहां पर में थोड़ा सली हूं क्योंकि सभी सब्जियों कि मैं अच्छे से इसी में ही सेलो फ्राई करके तो देखे हमारा जिमीकंद यवान यहां को तो अच्छे यहाल में तो बहुंत जरूरी है इसके अपको खुल जादने और बहुत जादा आपको स्वादिष्ट बनाग तो जब भी आप जिम Saleminks atamgain uh चाहिए आप उसे खक्टे बनाएं चाहिए और छाहिए अच्छी Sam suggestap और बच्छों तेल में यहांहों दाल डेंगे। यहां, कोचाई, या फृरज से अरवी, बोलते हैं। श्रेज़ CTRI firstly जिमीकन गोके, कच्चय यहां फ्रासनीर में पत्लानी कीए, इंध dire, और इस अपक जाता है। और यह है कद्दू या जिसे हम बोल सकते है पंकीन, कोहरा और पता नहीं आप मखना भी बोलते है चतित गड़ी में इसको तो यह वही है उसे भी मैं पीसे स्काट ली थी और उसके बाद इसे भी मैं मतलब अच्छे से फ्राइ करना है यह जब हम फ्राइ करते है तो यह सब ज से खतम हो गया है कराही में सब्चीज को फ्राइ करते टाइम तो आप थोड़ा से तेल इसमें डाली सब्जी बनाने के लिए और यहां पर मैं मिर्ची को खड़ा खड़ा डाल रही हूं मतलब 20 से चीरा लगा कर ज्यादा तर हम लोग गाउं में जब सब्जी बनाते है तब खड़ा मिर्ची का टेस्ट भी बहुत अच्छा था है चाहे टमाटर चटनी हो चाहे ऐसा खट्टा सब्जी हो और यहां पर भी मैं एक प्याज काटकर डाली हूं और यहां पर थोड़ा से मीठा पत्ती भी डाल दी हूं और उसके बाद थोड़ा सबुन जाएगा तो हम य अगर हम पहले डालते हैं तो सब्जी का जो कलर है बहुत जादा अच्छा था है अगर यकीन नहीं तो आप एक बर जलुई से ट्राय करके देखेगा और यहां पर अब मैं डाल देती हूं दो चोटे है तो आप चार ले सकते हैं और दो बड़े टमाटर भी देसी टमाटर ह तो आप जाए और उसमें बाद यहां पर मैं नमक डाल देती हूं जिसे कि हमारा टमाटर जो है जल्दी से सॉप्ट होके पक जाएगा अब इसे मैं थोड़ी दर ढग देती हूं करेब इसे मैं एक मिनट ढग देती हूं एक मिनट बन हम इसे चेक करेंगे गाँ में हर घर में यह सबजी बनता है दिवाली के समय में आप जरूरी से ट्राइ किजिएगा अब चलिए समय चेक करते हूं एक मिनट पर तो देखें कितना अच्छा दीख रहा है सबजी का तो यह कलर इसलिए अच्छा दीख रहा है क्योंकि हमने हल्दी पहले डाला था तो कभी भी आप अगर सबजी बनाते हैं तो हल्दी को जब हम प्याज बगर भूनते हैं उसी टाइम में डालिए फिर आप देखिए सबजी का जो कलर बहुत अच्छा कलर आता है अब यह देखें यहां पर मैं ले ली हूं दही क्योंकि हम इसे खट्टे में बना रहे हैं आताइन है दोलों फिर गलाता सब्सक्राइए जार इसे खट्टा दही है खट्टा दही अगर प्रकहा है or यह उडाड़ आता है यहां पर दाल सकते हैं डोचम्मश आप दोगीश चंब स्रेट लीजे और हमारा दही हो गढ़ा है इसलीए हम यहां पर डाल देते हैं पानी करीम यहां पीड़क ग्रेवी होता शुर्ण करता है एक डालता है यहां पहीं अगर आफके पास मही हैं तो मही पतलह होता है तो इसा में अब देखकर डाले या उड़ात ही नहीं पढ़ता है अब इसे देखिए जो हमने फ्राइ करके रखा था उसे भी डाल दिये है जीमी कंदव गएरे को और यह है फर धनिया तो फर धनिया को यहाँ पर मैं हलका सा कूट लेती हूं यहाँ पिर क्रस कर लिजिए और अगर फर धनिया नहीं है तो आप यहाँ पर धनिया पौडर डाल तो सब्जी में देखो बाल आना शुरू हो गया इस अच्छे से वाइल होने दीजिए जिसे की जो टेस्ट है बहुत अच्छा है और खट्टा जो है सब्जी में अच्छे से हो जाएगा जैसे की जिमी कंद वगरा में तो देखिए अब हम चेक करते हैं अब देखिए कितना अच्छा है बहुत स्वादिश कलर देख रहा है कि अब खुजबू भी बहुत अच्छा रहा है आप जरूर इसे बनाईएगा और आप देख सकते है इसका जो ग्रेवी है थोड़ा सा पतला है पर यह थोड़ा ठंडा होने से यह गाढ़ा हो जाता है तब मैं गैस इसलिए एक बार ट्राय किजिएगा और हमारे चत्तिजगर का स्वाद को याद किजिएगा दोस्तों तो देखे यहां पर में जो धनिया करस करके रखी थी कूटकर उसे डाल देती हूं गैस बंद होने के बाद आप जब भी फर धनिया उसे डाली है उसके बढ़ टेस्ट बहुत ज